आज बात swaraj india के राष्ट्रीय अध्यक्ष, राजनीतिक वैज्ञानिक और राजनीतिक पशु जैसी जिम्मेदारियों वाले, वेशभूषा में सदा रंगीन खादी धारण करने वाले और आचरण में अति विनम्रता का परिचय देने वाले योगेंद्र जी की। योगेंद्र जी सामाजिक विषयों पर अपने विचार रखने के लिए जाने जाते थे। फिर आप aam aadmi party में आए और राजनीतिक विषयों पर रखे गए अपने विचारों से अलग पहचान बनाने लगे और अब कुछ साल पहले swaraj india नाम से खुद की पार्टी बना दुनिया जहां के लगभग हर विषय पर अपने विचार रखते रहते हैं। आज इनका एक लेख पढ़ने को मिला जिसका शीर्षक था, हिंदुस्तानी मानस सब कुछ झेलने के बाद भी आक्रोशित क्यों नहीं होता? ये आस्था है, संतोष है या फिर लाचारी। दरअसल लेखक इंडिया टुडे ग्रुप के मोदी को लेकर किए गए ताज़ा सर्वे के नतीजों से खासा आहत है। इस सर्वे के नतीजे कहते हैं कि प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता के ग्राफ में लगातार वृद्धि हो रही है। सामान्यतः ऐसे सर्वे करने वालों के अच्छे बिजनेस मैनेजमेंट को और जिसका हुआ है उसके अच्छे मीडिया मैनेजमेंट को दिखाते हैं, लेकिन योगेंद्र जी ये जानने के बावजूद इन नतीजों को ना तो झुटला पा रहे हैं और ना ही स्वीकार कर पा रहे हैं। विपक्ष के सहारे से कहते हैं कि जनता अगर परेशान हुई है तो सरकार से खुश नहीं हो सकती और अगर खुश है तो मतलब उसे ज़्यादा तकलीफ नहीं हुई होगी। इस लेख को पढ़ते पढ़ते आप कई मनोभावों से एक साथ गुजर सकते हैं। सबसे पहले तो विषय की नवीनता को देखते हुए आश्चर्य के भाव, फिर विषय को परोसने के तरीके को देखकर गंभीरता के भाव, लेकिन मध्य तक आते आते लेखक का असहायपन झलकने लगता है। योगेंद्र जी और उनके इर्द गिर्द का बुद्धिजीवी जब मान ही चुका था कि एन आर सी और सी ए ए पर इतना माहौल बनाने, फिर कोरोना महामारी पर सरकार को असफल साबित करने और राम मंदिर भूमि पूजन को आइडिया ऑफ इंडिया की नृशंस हत्या साबित करने के बावजूद देश में अब शांति नहीं बनी रह सकती। आहा, अब इस देश में विद्रोह होकर रहेगा जैसे निष्कर्ष पर लेखक पहुंच ही चुका था। पर देश में शांति बनी रही और आगे भी ऐसा कुछ होता नहीं दिखने से लेखक चिंतित से ज्यादा आश्चर्य में दिखता है। इस मानसिकता को महसूस कर एक गहरी वितृष्णा का भाव जागता है, मतलब हद ही हो गई बिल्कुल। इस देश के विचारों से, सामाजिक सोच से कोसों दूर पाश्चात्य भूमिका में गढ़े गए वामपंथी साहित्य से समाज की समझ बनाने वाले ऐसे बुद्धिजीवियों का यही हाल होना था। और अब आप एक नए ही मनोभाव से गुजर सकते हैं जिसे हास्य कहा जाता है। जरा सोचिए, लेखक जब खुद ही कोई प्रश्न उठाए और अगले ही वाक्य में खुद ही दो तीन उत्तर भी बता दे तो इसका क्या मतलब होता है? आप इस शीर्षक को दोबारा पढ़िए, सुनिए।
हिंदुस्तानी मानस सब कुछ झेलने के बाद भी आक्रोशित क्यों नहीं होता? ये आस्था है, संतोष है या फिर लाचारी? दरअसल ऐसी परिस्थिति में लेखक के सुझाए गए उत्तर उसकी तार्किक निष्पत्ति होते हैं। मतलब लेखक निष्कर्ष निकाल चुका होता है कि कारण या तो इन तीनों में से कोई एक है या फिर तीनों का मिला जुला रूप। इस लेख में भी वही सामान्य क्रम दिखता है। बेशक इस लेख के पीछे की सोच महसूस कर आपके अंदर डर का भाव भी पैदा हो सकता है, लेकिन क्या मजाल कि उसे लिखने में अभिव्यक्ति की विनम्रता से समझौता करना पड़े। यूं भी आप जब उन्हें कभी बोलते देखेंगे तो आंखों में मानव मात्र के प्रति करुणा, चेहरे पर दीनता के भाव और खिचड़ी रंग की दाढ़ी से भरे जबड़ों को लगातार वर्तुलाकार घुमाते हुए पाएंगे। दरअसल ऐसे भावभंगिमा शब्दों का संयत प्रयोग और शैली की अति विनम्रता को और निखारती है। ये अति विनम्रता ही है सच में। yogendra yadav जैसे लोगों के लिए ब्राह्मणवाद का प्रतीक, लेकिन देश भर में देववाणी समझी जाने वाली संस्कृत भाषा की एक सूक्ति है, अति विनयम धूर्त लक्षणम, अर्थात अति विनम्रता धूर्तता का लक्षण होती है। बस यही बात कहकर हम अपनी वाणी को विराम और योगेंद्र जी के विचारों को श्रद्धांजलि देना चाहेंगे। लाल सलाम।
हूं हेमंत और आप देख रहे थे the fourth pillar. हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसा करना बिल्कुल मुफ्त है। बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारे वीडियोस अपडेट समय से मिलते रहें। राम राम।